Welcome to another pick a card reading. So today is New Year's prediction. देखते हैं ऐसे आपकी कौन सी विश आज पूरी होने वाली है और हम आपके हर एक रीडिंग के साथ सात unique love messages from your lover, जो भी आप कहें सोलमेट, उनके आपको बताने चले हैं। तो stay tune till the end of every pick a card, चाहे आपने वन पाइल चूज किया, टू पाइल, थ्री पाइल। तो जैसे कि आप देख रहे हैं आपके पास तीन पाइल्स हैं, वन टू थ्री, जो भी आपको रेजोनेट करे आपको चूज करना है। तो पहला पाइल है हमारे पास जो है वन, और जो क्लियर क्वार्ट्ज क्रिस्टल को रिप्रेजेंट करता है ये है clear quartz. Number two pyrite, जिसको मनी के लिए भी रखा जाता है, इसको फूल्स गोल्ड भी बोलते हैं। और नंबर थ्री जो है वो है आपका सिट्रिन क्रिस्टल। तो तीनों में से आप कुछ भी चूज कर सकते हैं। थर्ड वन के लिए मैसेज है touching you is the most wonderful feeling ever. Second वाले के लिए पाइल के लिए है you hold me like you never wanted me to go. और फर्स्ट वाला है in my dreams I always see you. तो कोई भी आप लव मैसेज को चूज कर सकते हैं या वन टू एंड थ्री को चूज कर सकते हैं या आप कोई क्रिस्टल चूज करते हैं, जो भी आपको रेजोनेट करे। तो शुरू करते हैं without any due, without any देरी किए हुए। तो पाइल नंबर वन से हम स्टार्ट करेंगे। तो देखते हैं पाइल नंबर वन के लिए क्या रीडिंग है आज। तो जैसे कि आप देख रहे हैं पाइल नंबर वन, तो पाइल नंबर वन के लिए मैंने कुछ कार्ड्स, ओरेकल कार्ड्स और आपके टैरो कार्ड्स निकाल रखे हैं। तो आज हम निकालेंगे श्री कृष्णा, श्री कृष्णा वाले ओरेकल डेक से। ये है कृष्णा ओरेकल डेक से। देखते हैं आपका नया साल कैसे रहने वाला है, start of the week, middle of the week and end of the week. देखते हैं इस थर्सडे से लेकर अगले थर्सडे तक आपके लाइफ में क्या चेंजेस आने वाले हैं, क्या प्रेडिक्शंस हैं। तो पहला कार्ड है new creations, time to relax and your call will be answered. तो ये तीन आपके कार्ड्स निकले हैं आज, जो आपका बताता है start of the week, middle of the week and end of the week. तो भगवान कह रहे हैं कि आपने पिछले साल में बहुत काम किया है, तो इस Saturday Sunday first week of January शायद आपको कोई छुट्टी नहीं मिली न्यू ईयर की, तो थोड़ा सा रिलैक्स करिए, थोड़ा सा शांति रखिए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करिए, एक मूवी के लिए जाइए, क्योंकि देखिए जितनी जीवन में, छोटी सी जीवन में एंजॉयमेंट के लिए भी आपको समय निकालने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। इसको कहते हैं एम्यूजमेंट, क्योंकि यही छोटी छोटी चीज़ें जो हैं आगे चल के जीवन में आपकी मेमोरीज बनती है। बुढ़ापे में अगर ये कहें कि मैंने अपना पूरी ज़िंदगी नौकरी में लगा दी, अपने परिवारजनों के साथ समय नहीं बिताया, तो ये आपके लिए रिग्रेट का कारण होगा। इसलिए जो भी समय आपके पास है उसमें ज़रूर एक दिन ऐसा रखिए जो आप परिवार को समर्पित करें, परिवार के साथ हंसी खुशी बातें करिए, अपने बच्चों के साथ कुछ इंडोर गेम्स खेलिए, उन्हें बाहर लेकर जाइए। तो ये सही समय है रिलैक्स करने के लिए, अपने परिजनों के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए। स्टार्ट ऑफ the week में भगवान कह रहे हैं कि आप कोई नई चीज़ का इनोवेशन करने वाले हैं। आपने सोचा है कि इस साल मैं अपना साइड का कुछ बिजनेस करूंगा या स्टार्टअप करूंगा, तो अभी ये आपके लिए सिर्फ एक आइडिया स्टेज हो सकता है, आइडिएशन स्टेज हो सकता है। इसलिए ये नई क्रिएशन या नई शुरुआत की स्टार्ट है, वो साइड हसल हो सकता है, आपका यूट्यूब का चैनल हो सकता है, कुकिंग चैनल, या आप कोई पेंटिंग स्टार्ट कर रहे हैं, तो कोई भी क्रिएशंस जो आप स्टार्ट करना चाहते हैं, ये एक start of a new family भी हो सकता है। तो आपकी अभी शादी हुई हो और आप फैमिली को प्लान कर रहे हो तो ये भी शो करता है। So anything new is going to be the start of the week, या आपका न्यू स्टार्ट हुआ, नई दुकान, नया हसल, आपकी फैमिली में नया एडिशन, शादी के बारे में सोचना, proposal. So anything is going to come in new creation. So travel, कोई प्लेस चेंज ऑफ प्लेस भी हो सकता है। आप कोई नई जगह देखने जा रहे हैं या वहाँ बसने का सोच रहे हैं, you are thinking of going to a new country and settling it down, तो ये भी हो सकता है। तो ये नए नए की शुरुआत को दिखा रहा है प्रेजेंट करंट सिचुएशंस जो है। और आप बहुत टाइम से जिस जो भी आपकी ड्रीम्स थी जो पास्ट में रही हैं वो अब फुलफिल होने का समय आ गया। तो भगवान कह रहे हैं कि निराश मत हो, क्योंकि जो अब ये साल स्टार्ट हुआ है वो आपके लिए कर्म फल देने वाला है। तो आप जैसे आपने कर्म किए थे पिछले साल, इस साल आपको वो फ्रूटफुल होने वाला है। तो ये थी आज की आपकी tarot reading, start of the week, end of the week और आपका कैसे रहेगा। तो जिन्होंने भी पाइल नंबर वन को चूज किया है उनके लिए ये रीडिंग थी, टैरो रीडिंग। अब बढ़ते हैं कुछ ओरेकल कार्ड्स, आपके एंजल नंबर्स और उनकी तरफ क्या रहेंगे वो आपके लिए। तो ये है आपके रीडिंग्स के कार्ड्स कुछ। तो देखते हैं क्या है आपके लिए मैसेजेस और आज देखते हैं कौन सी विश आपकी पूरी होगी। वो बिल्कुल एंड में डिस्कस करेंगे कौन सी ऐसी है जो आपकी विश पूरी होगी और वो कब पूरी होगी, ये भी देखते हैं। तो सबसे पहले जो है आज वीरवार है तो साईं बाबा की तरफ से हीलिंग का कार्ड निकला है। तो साईं बाबा की तरफ से जो कार्ड निकला है वो है कंपैशन, यानी जब हम दूसरे के प्रति अपनी सद्भावना को व्यक्त करते हैं, हमें लगता है अगर अधिक सर्दी हो रही है तो अगर हमें सर्दी लग रही है तो उनके बारे में सोचना जिनके पास कुछ नहीं है सर्दी में रहने के लिए, आपने एक कंबल का दान दिया। तो कंपैशन का मतलब जब हम मनुष्य होकर दूसरे मनुष्य की व्यथा को समझते हैं, उसको कंपैशन कहते हैं। तो साईं कह रहे हैं कि अगर आपके पास आपको लगता है कि मुझे किसी की मदद करनी चाहिए, आपके दिल से आवाज़ आई है तो ज़रूर करनी चाहिए। तो पहला कार्ड आया है कंपैशन का। दूसरा कार्ड आया है कि जैसे कि आपका आया है वो बिगनिंग का, तो स्टार्ट ऑफ ए वीक जो आपका न्यू स्टार्टअप न्यू बिगनिंग आया है, तो भगवान जो है, एंजल्स जो हैं वो कह रहे हैं कि have you wanted to do something creative, क्या आपके मन में कुछ नया स्टार्टअप करने का आ, सोचा था कि आप भी, आप में भी कुछ आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ हैं। तो let your inspiration flow and generate your insight into manifest reality. It doesn't matter what it is, it could be a nice meal, pretty garden, amazing photograph, some sewing project. Regardless, now is the time to produce it. It will bring you fulfillment and purpose. जैसे कि मैंने कहा, आपका जो ये जो कार्ड दिखाया था, देखिए कितनी सिंक्रोनिसिटी न्यू क्रिएशंस के लिए कार्ड आया था, तो वही कार्ड दोबारा आ रहा है डोलोमाइट के रूप में कि आप कुछ नया क्रिएट कर रहे हैं। ग्रेट आइडियाज जो आ रहे हैं आपके पास, कॉन्स्टेंटली फ्लोइंग हो रहे हैं आपके मन में। तो ये जो है नए थॉट्स हैं, ये क्रिएशन के बीज हैं। जिस तरह पेड़ को पनपने के लिए आपको बीज डालना पड़ता है, अगर हम अमरूद का बीज डालेंगे तो अमरूद का पेड़ आएगा, तो इस तरह कुछ सालों बाद वो अमरूद का फल देगा। इसी तरह आज आपने कुछ नए क्रिएशंस की सीड्स डाली हैं तो डेफिनेटली वो आगे चलकर आपको बहुत ही ज़्यादा फ्रूटफुल होगा। तो ये न्यू ईयर की शुरुआत है, maybe end of 2024 it may result into a good thing. तो आपके लिए यूनिवर्सल मैसेज है क्या है, if they once loved you they still do. फिर से देखिए, फिर से ये टाइम टू रिलैक्स वाला कोऑर्डिनेट सिंक्रोनिसिटी हो रहा है कि आपके रिश्तेदार या आपके परिजन जो आपके नियर एंड डियर वंस हैं, अगर आप सोचते हैं वो आपसे प्यार नहीं करते तो ये आपकी गलत सोच है। अगर वो पहले प्यार करते थे तो अब भी प्यार करते हैं, ये आपकी सोच आपको बदलने की ज़रूरत है। तो नए साल में देखते हैं आपका हायर सेल्फ क्या कह रहा है फिर से, यानी कि इस साल तो पक्का ही आपका कुछ नया बिजनेस, नया स्टार्टअप। फिर से ये तीसरा सिंक्रोनिसिटी का कार्ड है, awaken the magic of your creativity. तीन कार्ड एक ही चीज को व्यक्त करते हैं कि आपको क्रिएटिविटी। तो दो ही थीम पर आज आपके जितने भी कार्ड्स निकले हैं, एक आपके रिलेटिव्स या अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करना, फिर से आया कैपेसिटी टू लव, सो फिर से आया है टाइम टू रिलैक्स। बार बार यूनिवर्स आपको संकेत दे रहा है अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आपको टाइम स्पेंड करने के लिए, और दूसरा जो है आपका जो है नए नए क्रिएशंस के ऊपर काम करने के लिए। तो अब आपको क्या इसमें रुकावट आ रही है देखते हैं, इसमें चैलेंज क्या आ रहा है। आपका चैलेंज जो आ रहा है ट्रस्ट इश्यूज का चैलेंज आ रहा है। तो आपको किसी न किसी पे भरोसा करना पड़ेगा। आपको खुद पे पहले भरोसा करिए। जब आपकी वाइब्रेशन, जब आप अपने में बिलीव करते हैं, आप अपने में ट्रस्ट में करते हैं, तभी आपकी जो फ्रीक्वेंसी है, वाइब्रेशन है, वो बिल्कुल यूनिवर्स से मैच होगी और उसी तरह के फ्रीक्वेंसी वाले लोग आपके जीवन में आएँगे। So trust yourself, your decisions, don't be swayed by other people strong opinions about what you do. तो आज जो भी आपने क्रिएटिविटी सोचा, लोग चाहे उसका कितना ही मजाक उड़ाए, उसके बारे में मत सोचे। अगर वो आपके दिल की पुकार है, आपका दिल कह रहा है, तो डेफिनेटली वो अच्छा चलेगा। जैसे कई लोगों के मन में आता है, आप अगर लड़के हैं और मैं डांस करूं तो क्या मेरा चैनल चलेगा क्या? तो मैं तुम्हें, मैं आपको बता दूं, आजकल कितने सारे चैनलों में जो है लड़के दूसरों को नृत्य सिखाते हैं, लड़कियों को नृत्य सिखाते हैं, चाहे वो कथक हो चाहे डांस हो। सो कोई भी काम में जेंडर बायस मत रखिए। अगर आपकी वो दिल की पुकार है, अगर यूनिवर्स चाहता है कि वो नॉलेज जो है आप दूसरे तक पहुंचाएं, तो definitely you should go ahead and start the new business. अगला देखते हैं आपके प्लैनेट पोजीशंस क्या हैं और कौन सा हाउस आपके लिए इस स्टार्ट ऑफ द वीक में फेवरेबल रहेगा, कौन सा आपका हाउस फेवरेबल रहेगा और कौन सा आपका प्लैनेट फेवरेबल रहेगा। तो प्लैनेट तो निकला है प्लूटो और सेवेंथ हाउस जो है, the area of life is about long term significant partners, romantic business और फैमिली। तो डेफिनेटली कौन सी विश जो आपकी पूरी हो रही है, जो ये कार्ड्स जैसे बता रहे हैं, डेफिनेटली कुछ फैमिली के साथ आपका पूरा हो रहा है और कोई नया बिजनेस आप स्टार्ट कर रहे हो। तो अगर हम प्लूटो को देखें तो ये केतु प्लैनेट को रिप्रेजेंट करता है। तो केतु जो है आपको एनलाइटनमेंट, स्पिरिचुअलिटी ये सब की तरफ लेके जाता है। So your ability to transform, take a big leap forward and rebirth. तो आपका पुनर्जन्म होने वाला है, ये भी बताता है कि आपकी आध्यात्मिक उन्नति होने वाली है। तो इसलिए साईं बाबा की तरफ से आपके लिए है कि आप अपनी इनर स्ट्रेंथ को पहचानिए और अपने इनर लाइट को जानिए। यूनिवर्स की तरफ से क्या मैसेजेस हैं, ये थी आज आपकी रीडिंग। आशा करती हूँ आपको ये रीडिंग पसंद आई होगी टैरो कार्ड्स की और ओरेकल कार्ड्स की। अब हम देखते हैं कुछ आपके गिफ्ट्स और बोनसेस क्या हैं जिन्होंने भी पाइल नंबर वन चूज़ किया है, तो उनकी कौन सी विश है ऐसी जो पूरी हो रही है। तो मैं ये पाइल नंबर वन जो है वो हटा देती हूँ। तो, तो ये है आपका बॉक्स जिसमें है चार्म्स, एंजल नंबर्स, आपका लकी नंबर। तो इस वीक में जो आपका लकी नंबर निकला है वो है 86। तो 86 आपका लकी नंबर है, तो मैं यहाँ रख देती हूँ इसको। आपके लिए जो दो गोल कार्ड्स निकले हैं वो है I attract abundance into my life और दूसरा निकला है my life is a gift.
And I appreciate everything that I have. ये यहाँ हो गए। 86 आपका लकी नंबर है। अब हम देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है। यूनिवर्स की तरफ से मैसेज है you might not know now but you will, यानी कि अभी आपको कुछ भी उसके बारे में ज्ञात नहीं है और बाद में आपकी ये तो जनरली जो भी आपकी विश जो पूरी होने वाली है, एक विश जो आज आपकी पूरी होने वाली है वो है आपकी हेल्थ का गिफ्ट आपको मिलने वाला है इस साल। ड्रास्टिकली आपकी जो हेल्थ है बहुत अच्छी रहेगी, your health will improve drastically. तो आपको हेल्थ का गिफ्ट मिला है बोनस। और जो भी आपने सोचा है एक विश जो भी है आपने, वो कब तक पूरी होगी उसका टाइम पीरियड है एक साल तक। जो भी आपने जो स्टार्टअप सोचा है उसको कब आप महानता मिलेगी, वो एक साल बाद आपको महानता मिलेगी, दिख रहा है। अब मैं आपके कुछ लव मैसेजेस पढ़ देती हूँ और देखते हैं कैसे आए हैं आपके लव मैसेज। तो जो आज आपके लव मैसेजेस आए हैं वो ये हैं। तो पहला मैसेज है your voice sound so sexy when you whisper in my eye in my ears. आपकी आवाज़ बहुत ही सुरीली और मधुर है। मैं इतना पागल हूँ कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। आप मुझे बार बार कॉम्प्लीमेंट करती हैं, मेरी तारीफ़ के पुल बांधती रहती हैं। या you find my weird habits adorable, मेरी जितनी भी आदतें हैं वो तुम्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। और जब भी मैं कोई गलती करता हूँ तो मुझे फॉरगिव करती हो, ये भी बहुत अच्छा मैसेज है। I learn something new from you every day. Your love me like no other before. तुम मुझे इतना दूसरों से भी बहुत ज़्यादा प्यार करती हो। और in my dreams I always see you, मैं अपने सपनों में तुझे तुम्हें हमेशा देखता रहता हूँ। तो अब हम देखते हैं कुछ चार्म्स और क्या है आपके। तो ये हैं आपके चार्म्स और कुछ लेटर्स और कुछ एंजल नंबर्स। तो आपके लिए जो निकला है वो है कुछ ग्रीन खा रहे हैं, जैसे पाइनएप्पल है, गुआ है, अमरूद है, ये आपका फेवरेट फूड है। आपको कोई एक आपका जो फैमिली फ्रेंड है या कोई वहाँ से कोई मैसेज आने वाला है, आपके लिए टेलीफोन आया है। आप कुछ नाइफ से रिबन कट कर रहे हैं तो आया नाइफ आया है आपके लिए चार्म। और आपके लिए नारियल का पेड़ यानी कि प्रॉस्पेरिटी, अबंडेंस, श्रीफल आया है। आपको ये फल भगवान को ज़रूर अर्पित करना चाहिए। आप हेल्थ कॉन्शियस हैं, कहीं ना कहीं आप चेंज ऑफ प्लेस के लिए बाहर जा रहे हैं तो आपके लिए साइकिल आया है।
नदी के पास या समुद्र के पास जा रहे हैं, प्लेस को एक्सप्लोर कर रहे हैं, तो आपके लिए एक स्टार फिश आया है। कोई ना कोई प्रमोशन मिलने की चांसेस हैं, आपको कोई एप्रिसिएशन या कोई मेडल मिल रहा है, इसलिए एक स्टार आया है। एक स्माइली आई है, एक बादल आया है, तो बादल ये शो करता है आपके जीवन के बादल जो हैं छटने वाले हैं, तो बुरे दिन हटने वाले हैं। किसी ताले की चाबी को आपको खोलना है या आपको ताले की चाबी मिली है या आपकी जो खोई हुई चाबी है वो आपको प्राप्त हुई है, तो चाबी ये डिनोट करती है। ये लेटर्स आपके खुद के लेटर्स हो सकते हैं, आपके नाम के लेटर्स हो सकते हैं, या आपके फ्रेंड के साथ या फैमिली के जिनको भी आपको मिलना है उससे रेजोनेट करता है, या कोई वर्ड जो आपके माइंड में आता है तो ये वर्ड बन रहा है C A T cat, B A T bat. तो देखिए आप इनसे क्या रेजोनेट करते हैं। R A T rat, rail यात्रा करने वाले हैं आप कहीं, शायद आपको कोई कॉल रिसीव होने वाली है, कोई आपका इनकम टैक्स का टैक्स बचा है, वैट निकला है वर्ड। तो देखिए जो भी आपको रेजोनेट करे। गेल, तो ये हैं आपके लेटर्स और ये थे आपके चार्म्स, देख लीजिए। और आपके लिए कंपैशन को डेवलप करने की ज़रूरत है। आपका एंजल नंबर वन निकला है। यूनिवर्स जो है आपको कह रही है अपनी स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी ध्यान दीजिए। आप वन नंबर एक नई शुरुआत कर सकते हैं इन स्पिरिचुअल डायरेक्शन। और जो दूसरा नंबर जो है एंजली गाइडेंस का नंबर निकला है कि एंजल्स आपके साथ हैं। सो ट्वेंटी टू आपका नंबर निकला है, तो ट्वेंटी टू डिनोट करता है आपके लिए आप एक ऐसी जर्नी पर हैं जहां आप अपना नया स्टार्टअप करके खुद का बिजनेस को स्टार्ट करना चाहते हैं और अपने रिलेशनशिप को अंडरस्टैंड करके स्पिरिचुअल असाइनमेंट्स जो हैं, जो भी आप करोगे स्पिरिचुअली जब जैसे ही इंक्लाइंड हो जाते हैं तो बाकी प्रोजेक्ट्स भी वो आपको सपोर्ट करेंगे। तो जो इस हफ्ते आपका जो लकी नंबर है वो है 86। सो 86 क्या डिनोट करता है? 86 डिनोट करता है कि आप जो भी आपकी एनर्जी को ड्रेन कर रहा है सो वहाँ से आप लेसन लर्न करिए। Your current lesson is to step back from anything that is making you feel low और ड्रेन। अगर आपको लगता है जो भी आपके हाथ में है वो आपकी एनर्जी को ड्रेन कर रहा है तो वहाँ से आपको पीछे पाँव हटाने की ज़रूरत है। तो इस हफ्ते अगर आपको 86 दिया है तो क्लियर मैसेजेस हैं, जो चीज़ें आपकी शक्ति को छीन रही हैं, हीन कर रही हैं, उनको छोड़ने में ही बेहतर है। तो ये थे आपके चार्म्स, कुछ लेटर्स, यूनिवर्स के मैसेज, गाइडेंस और कौन सी विश आपकी पूरी होने वाली है। तो ये थे आपके कार्ड्स और आशा करती हूँ ये पाइल नंबर वन आपको ये रीडिंग बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। जित, मुझे जितने इसको करने में मज़ा आया शायद आपको भी उतना ही मज़ा आया। अब तो बढ़ते हैं फिर पाइल नंबर टू की तरफ, देखते हैं उनके लिए क्या कार्ड और उनके लिए क्या रीडिंग आई है।
तो पाइल नंबर टू जिन्होंने भी चूज़ किया था, ये है पाइल नंबर टू। और पाइल नंबर टू के लिए है I hold you because you never wanted me to go. तो आपने जो भी चूज़ किया है, पायराइट को चूज़ किया है, यानी कि फाइनेंशियल अबंडेंस को चूज़ किया है। आप जीवन में बहुत सारा पैसा चाहते हैं, फाइनेंशियल अबंडेंस को चाहते हैं। तो देखते हैं पाइल नंबर टू वालों के लिए क्या रीडिंग है और क्या उनके कार्ड्स हैं। तो ये है आपका डेक जो है कृष्णा कॉन्शियसनेस से निकालते हैं कुछ रीडिंग्स पाइल नंबर टू वालों के लिए। तो देखते हैं क्या निकला है। तो पहला कार्ड निकला है let go of the false ego, abundance दूसरा निकला है और तीसरा निकला है बिलीफ। सो ये तीन कार्ड्स निकले हैं आपके लिए start of the week, middle of the week, end of the week के लिए। तो देखते हैं आज आपकी क्या रीडिंग जा रही है। तो भगवान कह रहे हैं जिस चीज़ में भी आपका विश्वास है उस विश्वास को बनाए रखिए, कायम रखिए, तो फ्यूचर में यही चीज़ आपकी काम आएगी। क्योंकि जब भी हम सत्य की तरफ बढ़ते हैं तो सत्य जो है अनेक रास्ते खोल देता है। So you have to be truthful to your own self, have firm faith in God and act, and he will help you and your pains and difficulties will go. तो जब भी आप भगवान में विश्वास रखते हैं, भगवान हमारे भीतर ही हैं। जब आप खुद पर विश्वास करने लग जाएं, आपकी बातों पर, आपके मान्यताओं पर आप बिलीफ लेवल अपना बढ़ा देते हैं, तो प्रेजेंट में वाकई में देखिए अबंडेंस आया है। और आपने जो स्टोन चूज़ किया पायराइट, वो भी तो लगता है आपकी अबंडेंस की विश जो है इस साल पूरे होने वाली है। इस साल आपको बहुत ही अधिक समृद्धि, सुख और पैसों की वर्षा होने वाली है। तो आपकी ये विश पूरे होने वाली है। और हर चीज़ की जो जड़ है पास्ट में वो है अहंकार। हम सोचते हैं कि ये मेरा है, मेरा धन, मेरा घर, मेरे रिश्तेदार, मेरे ये, परंतु ये एक अहंकार है। इस संसार में सब कुछ करता धरता जो भी हो रहा है उसके पीछे एक ही डिवाइन फोर्स जिसको आप कहते हैं यूनिवर्सल फोर्स, यही फोर्स जो है सब कुछ क्रिएट करती है और ये आपकी डेस्टिनी है। आपके हाथ में सिर्फ आपके कर्म करना लिखा है, बाकी सब परमात्मा के ऊपर है। सो तो taste of divinity, let your false ego go, break the wall of egoism, self selfishness and taste the divine. We all are but one creation. तो ये थी आज आपकी रीडिंग जो आपका पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर बताता है कि आपको बिलीफ लेवल बढ़ाने की ज़रूरत है, अबंडेंस बढ़ाने की ज़रूरत है।
अबंडेंस आएगा आपका प्रेजेंट में, बिलीफ बनाए रखिए। तो देखते हैं साईं बाबा की तरफ से आपके लिए क्या वो है। तो ये हैं आपके कुछ ओरेकल कार्ड्स जो मैंने निकाले हैं। तो देखते हैं एक एक करके क्या है ये कार्ड। साईं बाबा की तरफ से आपको आया है पहला कार्ड कि आपको सरेंडर करने की ज़रूरत है। दूसरा कार्ड आया है कि आप जो हैं आपके लव ऑफ द लाइफ को मिलने वाले हैं। Reignite your connection with your partner, cultivate the loving relationship in your life, change your mindset to think as we rather than I to attract renew your love into your life. तो आपके लिए प्यार का संदेश आया है, सोलमेट के साथ रीयूनियन है और प्यार के लिए, रिश्तों के लिए आया है। तो I attract healthy harmonious relationship in my life, my colleagues, friend, family respect me, accept me as I am. It's wonderful to be liked, loved so much by such wonderful people. यानी कि आप ऐसे व्यक्तित्व को दर्शाते हैं जहाँ पर आपसे बहुत लोग आपसे प्यार करते हैं, आप इर्द गिर्द हमेशा लोगों से घिरे रहते हैं। ये शो करता है आप एक कम्युनिटी के मैनेजर हैं या कम्युनिटी को लाइक करते हैं, उस कम्युनिटी में सभी आपको बहुत ही मान सम्मान देते हैं। तो इस समय आपकी अबंडेंस में क्या रुकावट आ रही है? रुकावट आ रही है, आप कई बार जो है लोगों को कई बहुत ज़्यादा सलाह दे देते हैं क्योंकि आपको लगता है कि आपके सलाह देने से कोई बदल जाएगा। तो हमें कभी भी दूसरों को फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप ही उनका सोल जर्नी पे वो जब भी उनका टाइम आएगा वो अपने आप ही चेंज हो जाएंगे। तो रिलेशनशिप में हमेशा दूसरे को स्पेस दीजिए और आप गाइडेंस देते रहिए, उनको प्रोत्साहित करते रहिए, मोटिवेट करिए, पर उनको चेंज करने के लिए या उनके ऊपर हावी मत होइए। तो पास्ट में जितने भी आपने गलतियां की हैं, आपको जर्नलिंग करने की ज़रूरत है कि मैंने पास्ट में ऐसी कौन सी गलती करी जिससे कि मुझे उन गलतियों को फिर से नहीं दोहराना। इस चीज़ के लिए यूनिवर्स आपको इंडिकेट कर रहा है कि आप अभी भी लॉस्ट इन द रूइंस हैं, पुराने बातों को लेकर बैठ जाते हैं, उन बातों को छोड़ दीजिए, छोड़ो कल की बातें, बा, जो कल रात गई बात गई। तो यूनिवर्स कह रहा है अभी आपके पास जो है वो ही सही समय है और समय आपका बिल्कुल करेक्ट आ गया है, you have got the time. और गणेश जी की तरफ से भी ये गणेश जी कह रहे हैं ये सही समय है आपको स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करने के लिए। ध्यान करिए, मेडिटेट करिए। 8 जनवरी से पीएमसी हिंदी चैनल पर शुरू हो रहा है मास्टर बनो 40 डेज लाइव चैनल, उसी का मैं प्रचार भी कर रही हूँ। तो आप सभी लोग इस मेडिटेशन यात्रा में जुड़िए, अधिक से अधिक लोगों को जोड़िए। पीएमसी लाइव एक वन मीडिया चैनल है जो आध्यात्मिक उन्नति के लिए बहुत ही ज़्यादा अग्रसर है। और इस वीक में मैं अपने एक नए कोर्स को लेके आ रही हूँ, जो भी एक इस बिज़नेस को स्टार्ट करना चाहता है, become a spiritual oracle tarot reader. अगर आप इस बिज़नेस में इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए यस I am interested. तो ये स्पिरिचुअली इंक्लाइंड बिजनेस है जो आपको आने वाले टाइम में बहुत कुछ देगा। अगला कार्ड निकालते हैं, देखते हैं आपकी कौन से प्लैनेट्स और कौन सा हाउस इस समय आपके लिए फ्रूटफुल रहेगा। तो आपका जो है fifth house where you have full fun, romance, create things you are proud of. So आपका फिफ्थ हाउस इस वीक में आपके लिए फेवरेबल रहेगा। और जो आपके लिए प्लैनेट है वो है शनि। तो जैसे कि आप जानते हैं 2024 जो है शनि का ईयर कहा जाता है, तो शनि इसमें प्रधानता रहेंगे। अच्छे कर्म वालों को अच्छे फल मिलेंगे और जो बुरे कर्म करेगा उसे बुरा फल मिलेगा। तो कर्मों की गति पर शनि का जो ये साल है वो निर्धारित है। So the part of you that accept challenge to gain wisdom. तो इसलिए आप कुछ किताबें पढ़िए, स्पिरिचुअलिटी की तरफ आगे बढ़िए, स्वाध्याय करिए। स्वाध्याय मीन्स खुद का अध्ययन करिए। तो कौन सी ऐसी एक विश है जो आपकी पूरी होने वाली है वो देखेंगे, और वो कब तक विश वो पूरी होएगी ये भी देखेंगे हम। तो मदर अर्थ की तरफ आपका बहुत ही पीला येलो यानी कि प्रोस्पेरिटी का, यानी कि आपको हैप्पीनेस को स्प्रेड करने की ज़रूरत है। साईं बाबा की तरफ से संदेश है कि आप धरती माँ की सेवा करिए। और earlier disappointment just rehearsal for a great stuff coming your way, यानी कि जो भी हुआ आप लास्ट में, जैसे रुइंस का, फिर से सिंक्रोनिसिटी का, जो उसको भूल जाइए, ये टाइम है आपके लिए ये। तो आपकी कौन सी एक ऐसी विश है जो पूरी होने वाली है, वो विश है अबंडेंस का। अबंडेंस आपके लिए आने वाला है। और ये कब तक आपने जो भी सोचा है एक विश के बारे में, वो कब तक पूरा होगा, एक विश के बारे में सोचिए और वो विश जो है with in next few weeks जो है वो विश पूरे होने वाली है। तो ये थी आपकी रीडिंग्स। आपको आशा करती हूँ ये ऑरेकल कार्ड रीडिंग ज़्यादा ही पसंद आई होगी। अब चलते हैं, अ, टू नंबर के बोनसेस के प्रति कि टू, टू नंबर वालों के लिए क्या बोनसेस और क्या लकी नंबर और क्या चार्म्स आए हैं। तो ये है आपका बॉक्स और देखिए इस वीक आपका जो लकी नंबर है वो है थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स निकला है आपके लिए लकी नंबर। और ये हैं आपके चार्म्स और ये हैं आपके कुछ लव मैसेजेस। चलिए लव मैसेजेस पहले पढ़ते हैं।
तो पहला मैसेज है you hold me like you never wanted me to go. आप मेरे को बहुत प्यार से पकड़ती हैं। आपका जो वॉइस है वो मेरे सोल के वॉइस के साथ रेजोनेट करता है और मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी है आपका हाथ पकड़ने में। आप मेरे, आप मुझे बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करती हो अपने हॉबीज़ में और आपके इंटरेस्ट में। मैं सारा दिन तुम्हारे बारे में ही सोचता रहता हूँ। आप मेरे तरफ बहुत ही ज़्यादा पैशनेट हैं और we can understand each other independent individuals और हम एक दूसरे से कभी जुदा नहीं होंगे। We are inseparable. हम एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं और हम घंटों घंटों बिना सोए एक दूसरे के आंखों में काफ़ी देर देख सकते हैं। सो ये आंखों आंखों का प्यार दिखा रहा है। तो आपका लकी नंबर थर्टी सिक्स है इस वीक में। अब हम देखते हैं आपके क्या नंबर्स हैं, क्या आपके चार्म्स हैं और क्या आपकी रीडिंग है। तो आपके लिए जो नंबर्स आए हैं वो है एट और फोर्टी फोर एंजल नंबर्स। अब हम देखते हैं आपके क्या लेटर्स आए हैं। तो लेटर्स आपके आए हैं, देखिए ये आपका पहला अक्षर हो सकता है, आपके नाम का पहला अक्षर हो सकता है, या आपके फ्रेंड का नाम हो सकता है जिससे भी आपको मिलना है, या कोई वर्ड जो आपका अटेंशन चाहता है। तो डब्ल्यू ई एल मुझे वेल दिख रहा है, या आप कुछ बेचने की कोशिश कर रहे हैं, एस ई एल सेल दिख रहा है, और आप कुछ देख रहे हैं एस ई ई सी, तो आप किसी को कुछ दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, या ये आपके लेटर्स हैं। वाइज वर्ड निकल रहा है डब्ल्यू आई एस ई, यानी कि आप बहुत ही चतुर हैं, या जिसके बारे में भी सोच रहे हैं वो बहुत चतुर है। या तो देखिए आपके लिए निकला है एम एस आई ई, तो ईज भी हो सकता है, ये मेस भी हो सकता है। आपको कोई मेस क्लियर करने की ज़रूरत है, या आप अपने आप को हमेशा लेस कम आंकते हैं। तो आपके लिए जो नंबर्स आए हैं वो है एट नंबर और फोर्टी फोर। तो एंजल नंबर आपका एट है और फोर्टी फोर है। तो फोर्टी फोर क्या कहता है? फोर्टी फोर कहता है आपको आम, एक बहुत अच्छा चांस मिले है। भगवान आपको हमेशा सुरक्षित और प्रोटेक्टेड रखें। आठ शनि का नंबर है, मटेरियलिस्टिक बेनिफिट को दिखाता है। आपका कोई साइकिल जो है वो ख़त्म हो रहा है और आपको टाइम मिल रहा है रिफ्लेक्शन का। सो एट नंबर कहता है टाइम टू रिफ्लेक्ट। आपको एक बिल्ली मिली है तो बिल्ली शो करती है आपके लाइफ से कोई नेगेटिव एलिमेंट जा रहा है। So it's the end of one cycle, एक नेगेटिविटी को ख़त्म हो रहा है। आपको फिर से भगवान की प्रोटेक्शन का सिंबल मिला है। कुछ तो आपके मन में सेल्फ डाउट है, इसलिए आपके लिए बहुत सारे मिरर्स आए हैं आपको सेल्फ लव प्रैक्टिस करने की। भगवान कह रहा है आईना देखो, आपको एक स्पिरिचुअलिटी की जर्नी पर जाना चाहिए जहाँ पे आप सेल्फ रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। आपके लिए तीन तीन मिरर्स निकले हैं, या तो आपके मिरर, आपका काम ही मिरर को देखना या मिरर बेचना हो सकता है। आप मॉडलिंग में इन्वॉल्व हैं, बहुत ज़्यादा आप मिरर की तरफ सारा दिन देखते रहते हैं। किसी के दिल के दरवाजे आप खोल रहे हैं। आपको किसी न किसी को फॉरगिव करने के लिए संदेश मिला है, तो ये फॉरगिवनेस का सिंबल है। एंजलिक गाइडेंस, फिर से एक एंजल प्रोटेक्शन, और आपको भी कोई फेमस या अबंडेंस आने वाली है तो आपको भी स्टार मिला है, यानी कि appreciation, gift of appreciation, promotion, certificate, कुछ तो आपको मिलने वाला है। तो ये थे आपके कुछ लकी चार्म्स। आशा करती हूँ आपको ये वर्ड्स, नंबर्स और चार्म्स पसंद आए होंगे और टू नंबर वालों के लिए भी ये रीडिंग आपको अच्छी लगी होगी। जितना मज़ा मुझे करने में आया, आपको भी शायद ये टू नंबर की रीडिंग पसंद आई होगी। अब हम बढ़ते हैं थ्री नंबर वालों के लिए। तो देखते हैं आज थ्री नंबर वाले क्या कहना चाहते हैं और उनके लिए क्या रीडिंग आई है। तो हम पाइल नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। पाइल नंबर थ्री, जिन्होंने भी सिट्रिन क्रिस्टल को चूज किया है, देखते हैं उनके लिए क्या रीडिंग आई है। तो थ्री नंबर, जिन्होंने भी थ्री को चूज किया है, touching you is the most wonderful feeling, तो ये फीलिंग को मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहा है। और सिट्रिन जो है आपको नेम फेम दिखा रहा है, यानी कि सूर्य आपका उदय होने वाला है, भाग्य उदय होने वाला है। तो थ्री नंबर वालों के लिए देखते हैं क्या गाइडेंस है और क्या आपकी रीडिंग है, क्या आपके लिए संदेश है, कौन सी ऐसी एक विश है जो आपकी पूरी होने वाली है। तो फिर से रिपीट कर देती हूँ, आठ जनवरी से पीएमसी हिंदी चैनल पर मास्टर बनो सीरीज स्टार्ट हो रहा है, जिसमें 40 डेज का ध्यान जो है आपको सिखाया जाएगा। उसके साथ बुक रीडिंग यानी स्वाध्याय और सज्जन सांगत्य यानी कि लाइक माइंडेड लोगों से बातचीत करना और आपकी आध्यात्मिक जर्नी इससे बेहतर कहीं स्टार्ट नहीं हो सकती। सो न्यू ईयर के बिगिनिंग में एट्थ ऑफ जनवरी से जुड़िए पीएमसी हिंदी चैनल में और मेडिटेशन को अपने जीवन का एक पार्ट बनाइए, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा आगे चल के फ़ायदा होने वाला है। तो एट जनवरी से जुड़िए और अब हम बढ़ते हैं पाइल नंबर थ्री वालों के लिए, देखते हैं आज हमें कृष्णा कॉन्शियसनेस से आपके लिए क्या रीडिंग आई है। Start of the week, middle of the week and end of the week. तो जैसे कि आपको पता है ये शनि का साल है 2024, तो आपके लिए पहला मैसेज आया है do your karmas, दूसरा है टाइम टू मूव ऑन और तीसरा है बी ओपन। तो ये थी आज आपके लिए तीन reading. Start of the week, भगवान कह रहे हैं अपने मन के दरवाजों को खोलिए। God and blessings come in unexpected ways. अगर आप अपने घर के द्वार को ही बंद करेंगे तो भगवान कैसे एंटर होंगे। इसी तरह आपको अपने दिल के दरवाज़ों को खोलने की ज़रूरत है, यानी कि पात्रता, यानी अवेयरनेस। आप अपने सेंसेस से कितना अवेयर हैं, आप अपने आँख, नाक, कान से क्या उपयोग कर रहे हैं, क्या उनका सदुपयोग कर रहे हैं या गलत चीज़ों को धारणा कर रहे हैं। तो जब आपके माइंड में और ज़्यादा क्लटर रहता है तो चीज़ें एंटर नहीं कर पाती। तो भगवान कह रहे हैं उन सब चीज़ों को हटाइए, पुराने चीज़ों को और नए चीज़ों को अपने लाइए। जब हम अलमारी साफ़ करते हैं तो हम पुरानी चीज़ें निकाल कर जगह बनाते हैं नई चीज़ों के लिए। ऐसे ही जब आप मन और दिल से पुराने गिले शिकवे मिटा कर उसमें जगह बना देते हैं तो उसको कहते हैं बी ओपन। और अब पुरानी चीज़ों को लेकर आपको क्या करने की ज़रूरत है, उनको दान दे दीजिए जो ज़रूरत की चीज़ें नहीं हैं। और इसी तरह मन के भाव और मन के इमोशंस पुराने रिश्तेदारों से गिले शिकवे को पेपर पे लिख कर उनको या तो जला दीजिए या फाड़ दीजिए या यूनिवर्स में उनको आप एक मिट्टी में भी दफना सकते हैं। तो जो आपका चैरियट आया है, यानी कि आगे बढ़ने के लिए भगवान आपको संदेश दे रहे हैं, अभी ये टाइम नहीं है पीछे मुड़ने का और पीछे देखने के लिए आपको बिल्कुल मूव फॉरवर्ड करना चाहिए। तीसरा कार्ड आया है आपको अपने कर्मास के ऊपर काम करने के लिए, क्योंकि ये कर्म प्रधान जो है साल है, तो अच्छे कर्म करेंगे। शनि जो है न्यायप्रिय है, बहुत अच्छा प्लानट है और जब भी देगा छप्पर फाड़ कर देगा। और शनि जो कहते हैं कि एक ही चीज़ को आप जीवन में अपनाइए, वो है राइटसनेस। जब आप राइटसनेस को अपनाते हैं, ट्रुथ को अपनाते हैं, तो भगवान बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं। और एक ही चीज़ है, जब ट्रुथ आपके जीवन में आता है, उस वो ट्रुथ आपके लिए प्योरिटी लाता है। तो आशा करती हूँ आपको ये रीडिंग बहुत पसंद आई होगी, चारों रीडिंग। तो अब हम मूव करते हैं पाइल नंबर थ्री के कुछ ऑरिकल रीडिंग की तरफ। देखते हैं साईं बाबा, गणेश और हायर सेल्फ और कौन सा हाउस आपका आ, रहेगा और कौन सी ऐसी विश है जो आपकी पूरी होने वाली है और कौन से आपके एंजलिक गाइडेंस और यूनिवर्स की तरफ से मैसेजेस हैं।
तो पहला कार्ड निकला है आपके पास, वो सारी चीज़ें हैं आज की डेट में, सारे रिसोर्सेस हैं जो आपको एक सुखद जीवन जीने के लिए ज़रूरी हैं। तो साईं बाबा की तरफ से आपके लिए जो हीलिंग का कार्ड निकला है वो है अबंडेंस का, यानी कि आपके जीवन में इस वीक में अबंडेंस की वर्षा होने वाली है। वो धन से हो सकता है, किताबों द्वारा हो सकता है, नॉलेज हो सकता है, आप वेल्थी हो रहे हो किसी ना किसी डायरेक्शन में। और आपके लिए जो श्री गणेश जी का मैसेज आया है वो है सही समय पे गुरुजनों की गाइडेंस को लेना, परिजनों की गाइडेंस, लाइक माइंडेड पीपल का उपदेश लेना, क्योंकि इससे बेहतर कोई गाइडेंस दे नहीं सकता। जो इस बात पर पहले से ही निकल चुके हैं उनकी गाइडेंस के ऊपर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। आपका हायर सेल्फ क्या कह रहा है? हायर सेल्फ कह रहा है, जैसे कि मैंने फिर से कोइंसिडेंस मैंने आपको कहा था, सत्य का साथ दीजिए, प्योरिटी का साथ दीजिए। जैसे ही आप प्योर हो जाते हैं तो आपके दिल के दरवाजे खुल जाते हैं और आप एक टेम्पल ऑफ ट्रूथ में एंटर करते हैं। कोई भी अटैचमेंट को, रिश्तेदार हो या किसी से भी संसार में, एक नॉन डुअल अप्रोच, यानी कि सिर्फ कर्म प्रधान करना है और उनके साथ कोई अटैचमेंट, मोह माया को छोड़ने के लिए भगवान का आदेश और संदेश आया है। जो आपकी अबंडेंस है उसमें क्या रुकावट आ रही है? रुकावट है आपका अपना खुद का डिज़ायर, जो आप दूसरों के ऊपर हावी होके उनको डोमिनेट या कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, उस आदत को आपको छोड़ने की ज़रूरत है। Being over controlling can sabotage relationship. To more effectively achieve your goals, back off, regroup and give the situation some breathing room. तो आपको ब्रीदिंग रूम देने की ज़रूरत है। <coughs> सॉरी। तो क्या इस समय आपके मन में चल रहा है? आपको बहुत ही ज़्यादा कई बार काम करते करते आप बहुत जल्दी निराश हो जाते हैं, तो मोटिवेशन और इंस्पिरेशन की ज़रूरत है। So if you need to find your passion and begin experiencing the reward that come with living it, do what you love, prosperity yours, but you must take a action. तो आपको एक्शन लेने के लिए कह रहे हैं कि सिर्फ लिखने से काम नहीं होगा, अपनी गोल्स पर, मैनिफेस्टेशन पर आपको काम करने की ज़रूरत है। आपके पास वो स्ट्रेंथ और करेज और सेल्फ कॉन्फिडेंस है जो आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सारे रिसोर्सेज आपके पास हैं और आपको सिर्फ उनके ऊपर एक्शन लेने की ज़रूरत है। प्रोकास्टिनेशन नहीं करना, और जिस दिन आपने एक्शन लिया आपके जीवन की गति को कोई रोक नहीं सकता। तो ज़्यादातर दूसरों के साथ इन्वॉल्व मत होइए, इसलिए साईं बाबा ने आपको डिटैच लुक रहने को कहा है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा लोगों के साथ भिड़ जाते हैं। तो आपके पास नेम फेम आने वाला है। कौन सा प्लेनेट? नंबर वन, अपने पिताजी के साथ रिलेशनशिप अच्छा करिए तो भी आपका सूर्य जो है बहुत ही जल्दी प्रबल और उदय हो जाएगा।
जो भी फीमेल है उनको अपने पिताजी के साथ या जो भी मेल है वो उनके अपने पिताजी के साथ रिलेशनशिप में सुधार लाइए तो आपका जो सूर्य है वो तेज जो है वो सूर्य का तेज बिल्कुल निखर कर आएगा। तो इस वीक में आपका टेंथ हाउस जो है वो आपके लिए फेवरेबल रहेगा। Your achievements and status in the outside world, तो ये आपके अचीवमेंट्स को दिखा रहा है, आपके स्टेटस को दिखा रहा है। इस वीक में ये सब आपका बदलने वाला है। यूनिवर्स की तरफ से क्या गाइडेंस है और क्या आपके लिए जो एक विश है वो क्या पूरी होने वाली है। आप या तो चेंज ऑफ नौकरी या आपको एक घर मिल रहा है, कोई ना कोई ऐसी फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी आपके पास आ रही है, कोई शेयर ट्रेड हो सकता है, आपके लिए घर हो सकता है, नया बिजनेस हो सकता है, एक फैमिली ऑफर हो सकता है। तो साइड बिजनेस, साइड हसल, कहीं ना कहीं से एक ऐसी एक अच्छी अद्भुत अपॉर्चुनिटी आ रही है जो आपके जीवन में चार चांद लगाएगी। एक विश के बारे में सोचिए, देखते हैं वो विश कब तक पूरी होगी और उसका आंसर है within a next few months. जो भी आपने सोचा है, चाहे आपने लव के बारे में सोचा है, हेल्थ के बारे में सोचा है या वेल्थ के बारे में सोचा है, वो विश आपकी नेक्स्ट फ्यू मंथ्स में पूरी होने वाली है। यूनिवर्स की तरफ से देखते हैं क्या चार्म्स, क्या गाइडेंस है। So what you will come will come back to you. तो ये थे आपकी रीडिंग ऑरिकल और आपकी टैरो रीडिंग। आशा करती हूँ ये पाइल नंबर थ्री आपको ये बहुत पसंद आई होगी। तो, तो अब हम देखते हैं आपके चार्म्स बॉक्स में आपके लिए क्या चार्म्स निकले हैं और क्या आपका लकी नंबर निकला है। तो आपके लिए जो लकी नंबर निकला है वो है थर्टी एट। और अब देखते हैं हम आपके लव मैसेजेस। पहला मैसेज है आपकी नाक दुनिया की सबसे क्यूटेस्ट नाक है, यानी कि आप नाक से बहुत प्यार करते हैं। आप नाक सम्मान का प्रतीक भी है और आप जो भी कहते हैं वो आपकी पार्टनर जो हैं आपकी बात को सुनती हैं और वो करती हैं। अगला मैसेज आया है you care and comfort me when I am in bad mood. जब भी मेरा मूड ख़राब हो तो आप अपने पार्टनर के मूड को ठीक करते हैं और I feel ease, मैं बहुत ही खुश रहता हूँ जब मैं तुम्हारे साथ रहता हूँ। मेरे को आपका बालों में हाथ फेरना बहुत ही अच्छा लग जा, अच्छा लगता है। So when you never give up on me when I am at the worst, मैं जब बहुत ही ज़्यादा ख़राब और ख़राब बिहेवियर करूँ तब भी तुम मेरा साथ नहीं छोड़ती। ये सबसे अच्छी बात मुझे अच्छी लगती है। मुझे तुम दोनों तरीके से एक्सेप्ट करती हो। You always surprise me in nice ways. ये थे आपके कुछ लव मैसेजेस। आशा करती हूँ आपको ये पसंद आए होंगे। अब देखते हैं आपके क्या चार्म्स निकले हैं और क्या आपकी वो एंजल नंबर निकले हैं। तो आपके लिए भी एंजलिक नंबर निकला है इलेवन, यानी कि तीन निकला है आपके आपको कोई माइंड बॉडी सोल जो है अलाइनमेंट के लिए निकला है।
आपके जीवन में opportunities increase होने वाली है। थर्टी सिक्स नंबर डिनोट करता है आपके जीवन में अबंडेंस आने वाला है, भगवान आपके लिए मदद भेज रहा है। और आप जो है तीन नंबर ग्रोथ और एक्सपेंशन को दिखाता है, टीम वर्क को दिखाता है। कोई तीसरा व्यक्ति आपके प्रोजेक्ट में बहुत हेल्पफुल रहेगा। और ग्यारह नंबर जो है एंजलिक गाइडेंस का नंबर है, एक्सपेंशन का नंबर है, यूनिवर्स का नंबर है। सो, ये आपकी स्पिरिचुअलिटी को भी दिखाता है, start of any spiritual journey, start of this. So आपको किसी न किसी को फॉरगिव करने की ज़रूरत है, फॉरगिवनेस। आप कहीं ना कहीं नई जूते खरीद रहे हैं तो आपका चार्म निकला है जूता, और you are wearing some dancing shoes. कुछ शूज़ लेकर आप कोई एक्टिविटी कर रहे हैं, वो कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो सकती है। और आपके लिए भी निकला है एक हार्ट का पेंडेंट। आपको कुछ टाइम नेचर में स्पेंड करने की ज़रूरत है। So you have got a leaf, कुछ नया अनफोल्ड होने वाला है, turning, you are turning a leaf. आपके लिए निकला है चांद और तारे। आ, ये चांद और तारे शो करता है बोथ ह्यूमर एंड हर्ट, यानी कि कोई आपका दिल भी तोड़ेगा और कोई आपका दिल को मतलब आपका दिन भी अच्छा बनाएगा, हंसाएगा। सो आई निकला है आपकी कोई क्लैर सेंटिनेंस या क्लैर वाइंस जो है दूरदर्शी की शक्ति, फार साइटेडनेस या थर्ड आई के एक्सपीरियंसेस आपको होने वाले हैं। और आप किसी को गिफ्ट देने वाले हैं, नेकलेस या कुछ गले का कोई भी हार हो सकता है आर्टिफिशियल, ये कुछ हेल्दी खाने की कोशिश कर रहे हैं। आपके लिए स्क्विरल आया है, सो ब्लैक कलर आया है, शनि का प्रतीक है ब्लैक कलर, सो डिनोट करता है कुछ आप नट्स ग्राउंड नट्स खा रहे हैं। म्यूजिक लवर है तो म्यूजिक का सिंबल आया, या तो आप म्यूजिक सुनते हैं, म्यूजिक बजाते हैं, या म्यूजिक से किसी को एम्पावर करते हैं, किसी की हीलिंग करते हैं, आप म्यूजिक बजा के वो साउंड बॉल हो सकते हैं, कुछ भी। घड़ी यानी कि समय जो है आपके जीवन में बदलने वाला है, पंक्चुअलिटी आप आने वाले हैं, या कुछ आप घड़ी के से लेकर रिलेटेड कोई भी ऑपरेशन करने वाले हैं जिससे कि टाइमली वो चीज़ें टाइम पर कंप्लीट हो जाए। तो ये थे आपके लकी चार्म्स जिन्होंने भी ग्रुप नंबर थ्री को चूज़ किया है। अब देखते हैं आपके क्या लेटर्स निकले हैं। लेटर्स निकले हैं बी टी एस, ये है ब्लैंक, एक मिनट दीजिए। तो आपके लिए निकले हैं पी ओ डी पॉट, बार बार तीन पी निकले हैं आपके लिए। तो ये हैं आपके लेटर्स, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये आपका खुद का नाम हो सकता है, आपका इनिशियल हो सकता है, आपका स्टार्ट हो सकता है। तो बहुत सारे लेटर्स हैं आपके लिए निकला है। Bat, dad, P A P पापा से आपसे रिलेटेड है, और आपके लिए निकला है L O T, lot of things coming your way. Happiness हो सकता है, H A P P Y, happy को दिखा रहा है ये वर्ड। देखिए H A P P Y, happy. आप कुछ बताना चाहते हैं से आप कहीं बे ऑफ बंगाल या बे के पास जा रहे हैं, आप कोई चीज़ों को छोड़ रहे हैं, अपने घर में पूल के पास टाइम स्पेंड कर रहे हैं। आपके पास वर्ड आया है पॉट, बॉट, जो भी आपको रेजोनेट करे, बट। तो ये थे हट बट। आप देख लीजिए, ये आपका लकी नंबर हो सकता है, लकी चार्म हो सकता है, आपके फ्रेंड का नाम हो सकता है जिनके साथ आपको कोई पार्टनरशिप करनी है। जो भी चीज़ें आपसे रेजोनेट करे तो आप ये देख सकते हैं। तो आशा करती हूँ ग्रुप नंबर थ्री आपको ये रीडिंग बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी जितना मुझे पसंद आया। तो फिर से एक और बार बता दूँ, आठ जनवरी से मास्टर बनो पीएमसी चैनल पर शुरू हो रहा है, जिसमें एक घंटे का ध्यान और बुक रीडिंग के साथ स्वाध्याय और सज्जन सांगत्य यानी लाइक माइंडेड पीपल के साथ आपका इंटरेक्शन और कन्वर्सेशन हो रहा है। इस अपॉर्चुनिटी को कभी भी मिस मत करिए। स्पिरिचुअलिटी को अपनाइए, अपने जीवन में मेडिटेशन को अपनाइए। तो ये थी आज लकी नंबर थ्री की रीडिंग जो थी आज जिन्होंने भी पाइल नंबर थ्री सिट्रिन को चूज़ किया या पाइल टू जिसने भी चूज़ किया पायराइट को, और पाइल नंबर वन जिसने भी चूज़ किया आपके क्लियर क्वार्ट्ज क्रिस्टल को। तो आशा करती हूँ आपको ये रीडिंग्स पसंद आई होंगी। ये थे आपके रीडिंग, ये है पायराइट, ये है सिट्रिन और ये है आपका क्लियर क्वार्ट्ज। सो एक और रीडिंग के साथ फिर एक और दिन मिलते हैं। ये थी आज आपकी न्यू ईयर की रीडिंग, कौन सी विश आपकी पूरी होगी, कब तक पूरी होगी। ये थी आज with seven unique love messages. इस तरह की रीडिंग अगर आपको पसंद आती है तो ज़रूर लाइक शेयर करिए और मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं एक ऑरेकल रीडिंग कोर्स लेके आने वाली हूँ। If you are interested do message me on my YouTube channel और directly message me on the WhatsApp link given in the YouTube description video. Thank you very much for being on the show. Thank you, thank you, thank you. मिलते हैं एक और रीडिंग के साथ फिर एक और बार।